कई बार मैंने देखा है बहनों को, स्त्रियों को, बच्चियों को, नौजवान लड़कियों को एक प्रॉब्लम का बहुत बड़ा सामना करना पड़ता है। उनके शरीर के अंगों का पूरा विकास नहीं हो पाता, उनके जो अंग हैं वो छोटे रह जाते हैं, जिस वजह से उनको शर्म सी, झिझक सी महसूस होती है। यहाँ तक कि डॉक्टर के सामने भी जाने में झेप महसूस होती है कि कैसे बताऊँ, क्या बात करूँ, किसी के साथ डिस्कस भी करने में प्रॉब्लम होती है। और ये भी पता है कि आगे जाके इससे प्रॉब्लम आएगी, मेरे शरीर का विकास ही पूरा नहीं हो पाया, तो क्या करें, किसको बताएं, अपनी तकलीफ़ किसको कहें। शर्म का रिश्ता है, किसी को कह भी नहीं सकते, बड़ों से भी शर्म आती है। यहाँ तक कि कई बार तो मैंने देखा नई नई शादीशुदा लड़कियाँ होती हैं, वो अपने पति से भी इस बारे में बात करने में झिझकती हैं कि क्या बोले, और उनको फील होता है कि मैं बड़ा एम्बेरसिंग फील करती हूँ कि मेरे अंगों का विकास पूरा नहीं हो पाया। मैं ये कहता हूँ कि अगर ऐसी प्रॉब्लम है और जब ये शुरुआत हुई और आपको लग रहा है कि बच्चे के अंग पूरे नहीं उभर पा रहे, या शुरुआत में ही अगर इसको ठीक कर लेते तो ये उसी समय भी ठीक किया जा सकता था। और अगर अब आपको जवानी आनी शुरू हो गई है या आप जवान हो चली हैं और फिर भी आपको लगता है कि मेरे पूरे शरीर का विकास हो गया लेकिन अंगों का विकास पूरा नहीं हो पाया, तो ये बहुत दिक्कत वाली बात है, ये आगे जाके दिक्कत देगी। तो उसके लिए आज आपको बहुत बढ़िया, बहुत आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रहा हूँ। अगर आप इसे करेंगी तो आपको इस शर्म को नहीं झेलना पड़ेगा, पूरी तरह से आपके अंग विकास करने लग जाएंगे, आपका शरीर पूरा भर जाएगा और सारी चिंता, सारा स्ट्रेस खत्म हो जाएगा। तो क्या करना है, पंसारी की दुकान से शतावर ले आए। जैसे मान लो आपने आधा किलो शतावर ले लिया या 1 किलो शतावर लेकर आ जाए। शतावर को घर पे लाके कूट के पीस के उसका चूर्ण बना लें और साथ में धागे वाली मिश्री खरीद लाना। धागे वाली मिश्री जो आपने देखा होगा प्रसाद वगैरह में मिलती है। लोग तो आजकल जो बड़े बड़े दाने चीनी के आते हैं उसको भी मिश्री बोलने लगे हैं। कायदे से वो मिश्री नहीं होती, वो तो बड़ी चीनी के दाने हैं, चीनी के बड़े बड़े दाने हैं। एक्चुअल मिश्री जो होती है, असली मिश्री होती है, उसमें धागा होता है। आपने देखा होगा, कई बार आपने ध्यान दिया होगा, वो पूरे पूरे ढेले बने रहते हैं और बीच में से धागा निकला रहता है। तो मैं धागे वाली मिश्री की बात कर रहा हूँ, वो काम की है। तो शतावर का जो कूट कर उसको चूर्ण बना लें। रोज एक गिलास दूध सुबह लेना है और एक चम्मच शतावर का चूर्ण उसके साथ खाना है। उस दूध में मिश्री मिला लें, उस दूध को मीठा करने के लिए। तो जो मिश्री वाला दूध होगा उसके साथ फांका मार के एक बड़ा चम्मच लगभग 5 ग्राम के आसपास रोज आपने सुबह शाम दिन में 2 बार शतावर का चूर्ण दूध के साथ लेना है, बस। इससे ऐसी कमाल होगी कि जो आपके अंगों का विकास नहीं हो पा रहा वो पूरी तरह से विकसित होने शुरू हो जाएंगे और आप कहोगे कमाल हो गया स्वामी जी, हमें कहीं बाहर नहीं जाना पड़ा, किसी को बताना नहीं पड़ा, कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी और जो हमारे अंगों का विकास नहीं हो रहा था विकास होना शुरू हो गया। अगर आपको शतावर बाजार से ना मिले या कूटने पीसने में दिक्कत हो तो आप बाजार से किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पर जाकर शतावर का चूर्ण मिल जाता है, वो भी एक ही बात है, वो भी शतावर को पीसा हुआ ही है। तो शतावर का चूर्ण ले आए और उसको 1 चम्मच सुबह एक शाम मिश्री वाले दूध के साथ प्रयोग करना शुरू करें, आपको बहुत अधिक लाभ होगा। आपकी सारी जो शर्म है, जिस वजह से आपको लग रहा है कि मेरे शरीर का विकास नहीं हो पाया, कल को कहीं ये ना हो कि मेरी शादीशुदा ज़िंदगी में दिक्कत आए, या मेरे अंगों की पर्सनैलिटी या मेरी खूबसूरती या मेरे कपड़े नहीं जचते या मेरी खूबसूरती जो है वो कम रह गई या मेरे अंग पूरे विकास नहीं कर पाए, वो जितनी भी आपकी कमियां हैं सारी दूर ही हो जाएंगी और पूरी तरह से फिट हो जाएंगे।